Hey guys and welcome back. तो आज के हम लोग अपने Next.js के अंदर अपने नेक्स्ट ऐप को अपने SQL database के साथ कनेक्ट करना सीखने वाले हैं, जिसको कनेक्ट करने के लिए हम लोग Prisma ORM का यूज़ करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहला स्टेप क्या होगा, हम लोग अपने नेक्स्ट एप्लीकेशन को क्रिएट करें। तो यहाँ पे ये हम लोग का एक बेसिक सा नेक्स्ट ऐप क्रिएटेड है, जिसके अंदर बेसिक सा हम लोग का सारा कोड है जो हम लोग का ऑलरेडी प्री डिफाइंड कोड हम लोग के Next.js के साथ आता है। बेसिकली इसके अंदर मैंने अपने पेज डॉट टी एस एस के अंदर सिंपल यहाँ पे रिटर्न कराया है अपने SQL को। अब अगर मैं यहाँ से अपने ब्राउज़र को ओपन करूँ और यहाँ से मैं देखूँ तो ये देखो हम लोग का जो एप्लीकेशन है वो हम लोग के लोकल होस्ट 3000 पे रन हो रहा है और यहाँ पे सिंपल हम लोग का SQL प्रिंट होकर के आ रहा है, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग अपने इस वाले एप्लीकेशन के अंदर अपने database के लिए SQL का यूज़ करने वाले हैं। तो SQL बेसिकली हम लोग का एक रिलेशनल database होता है जो कि बहुत ही पॉपुलर है, तो इसलिए यहाँ पे हम लोग अपने SQL का यूज़ करेंगे और साथ ही साथ हम लोग अपने Prisma का यूज़ करने वाले हैं। तो Prisma की हेल्प से हम लोग का जो ये कनेक्शन है database से और हम लोग का एप्लीकेशन का, वो बहुत ईजिली हो सकता है। Prisma के हेल्प से हम लोग अपने क्वेरी को सेंड कर सकते हैं अपने database के अंदर और अपने database से अपने data को गेट कर सकते हैं अपने Prisma के ही थ्रू। हम लोग बहुत ईजिली कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे हम लोग का क्रड ऑपरेशन है, ये सारी चीज़ें, ठीक। तो इसके लिए हम लोग को सबसे पहला जो सेटअप करना है वो है हम लोग का, हम लोग के सिस्टम के अंदर MySQL को इंस्टॉल करना। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अगेन अपने ब्राउज़र के अंदर आएंगे और यहाँ पे अपने MySQL वेबसाइट को हम लोग ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लोग अपने डाउनलोड वाले सेक्शन के अंदर आ करके यहाँ से simple MySQL community GPL download पे हम लोग क्लिक करेंगे और यहाँ से हम लोग अपने MySQL installer for Windows के अंदर क्लिक करेंगे तो ये हम लोग को विंडोज़ के लिए इंस्टॉलर दे देगा। बेसिकली यहाँ पे हम लोग के पास दो इंस्टॉलर है, ये वाला मे बी इंटरनेट के थ्रू इंस्टॉल करेगा तो आप सिंपल इसको डाउनलोड कर लेना, ठीक। यहाँ पे डाउनलोड पे आप क्लिक करोगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा। अब इसके साथ साथ जो ये हम लोग का कम्युनिटी एडिशन है, इसके साथ साथ हम लोग का वर्क बेंच भी अवेलेबल होता है। तो इनकेस अगर वर्क बेंच अवेलेबल ना हो तो आप सिंपल यहाँ से MySQL वर्क बेंच को इंस्टॉल कर लेना, जिसकी हेल्प से हम लोग अपने एनालाइज कर पाएंगे अपने database को, ठीक। तो अगर मैं आपको अपना वर्क बेंच दिखाऊँ तो वर्क बेंच कुछ इस तरह से हम लोग का दिखता है, ठीक। तो यहाँ पे ये जो हम लोग का MySQL का जो हम लोगों ने सेटअप को डाउनलोड किया है उसके इंस्टॉलेशन के रिगार्डिंग हम लोग को क्या करना है, हम लोग को केवल और केवल नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है, बहुत ही सिंपल है। और एक जगह पे वो हम लोग को पासवर्ड के लिए पूछेगा, तो बेसिकली वहाँ पे हम लोग को अपने उस पासवर्ड को डालना है जो पासवर्ड को हम लोग याद रखें, ठीक। तो अपने पासवर्ड को रिमेंबर करके रखना वो हम लोग को बहुत ज़रूरी है। तो अब यहाँ पे हम लोगों ने जब अपने सिस्टम के अंदर MySQL को इंस्टॉल कर लिया, तो मैंने जैसे बताया कि मैं यहाँ पे अपने Prisma ORM का यूज़ करने वाला हूँ। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग अपने वेबसाइट के अंदर Prisma को सर्च करेंगे और यहाँ पे अपना सबसे पहला वेबसाइट इस Prisma को हम लोग यहाँ से ओपन करेंगे। तो यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा we simplify database queries so you don't have to figure out now. तो अब हम लोग अपने इस Prisma को कैसे इंस्टॉल करेंगे उसको चलिए हम लोग देखते हैं। तो उसके लिए अगेन हम लोग अपने VS Code के अंदर आएंगे और यहाँ से मैं क्या एक काम करता हूँ, मैं यहाँ से अपना एक स्प्लिट टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे हम लोग सिंपल एक कमांड लिखेंगे N P M I Prisma, ठीक। जैसे ही मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करूँगा, ये क्या करेगा, हम लोग के लिए Prisma को हम लोग के इस प्रोजेक्ट के अंदर इंस्टॉल कर देगा। और इसके साथ ही साथ हम लोग को एक काम और करना होगा, हम लोग को अपने इस एक्सटेंशन के अंदर आकर के Prisma एक्सटेंशन को इंस्टॉल कर लेना है, जो कि हम लोग का जो कोड का स्निपेट है उसको हाईलाइट करने के लिए, ऑटो कंप्लीशन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो यहाँ से आप इस Prisma को ओपन करना और इसको इंस्टॉल कर लेना। यहाँ पे आप देखो ये syntax highlighting, formatting, auto completion, ये सारी चीज़ों के लिए बहुत यूज़फुल है हम लोग का। तो यहाँ से हम लोग इसको भी इंस्टॉल कर लेंगे। अब उसके बाद बेसिकली हम लोग को क्या करना है, हम लोग को अपने Prisma को इनिट करना है, यानी कि इनिशलाइज करना है। अगर मैं यहाँ पे आकर के देखूँ तो करंट में हम लोग का Prisma अभी इनिशलाइज नहीं है। अगर मैं इसको यहाँ से कोलैप्स कर दूँ तो यहाँ पे देखो हम लोग के पास ऐप फोल्डर है, नोट फोल्डर है, पब्लिक फोल्डर है। तो जैसे ही मैं यहाँ से अपने Prisma को इनिशलाइज करूँगा तो यहाँ पे हम लोग का एक Prisma नाम का फोल्डर भी आ जाएगा। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे N P X Prisma init। अब जैसे ही देखो मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करूँगा, आप यहाँ पे देखना हम लोग के लिए दो फाइलें आ जाएंगी। एक तो हम लोग का Prisma का फोल्डर होगा और हम लोग का डॉट ई एन वी फाइल। ये देखो ये हम लोग का डॉट ई एन वी फाइल आ गया और यहाँ पे हम लोग का Prisma का फोल्डर आ गया, जिसके अंदर हम लोग के पास एक स्कीमा डॉट Prisma है और दूसरे में हम लोग के पास यहाँ पे डॉट ई एन वी फाइल है, जिसके अंदर हम लोग का कुछ database यू आर एल है। अब यहाँ पे हम लोग को दो तीन चीज़ें और खुद से सेटअप करनी होंगी। वो बेसिकली क्या है कि यहाँ पे हम लोग अपने database के लिए एस क्यू एल का यूज़ कर रहे हैं, तो हम लोग को यहाँ से अपने पोस्टग्रेस एस क्यू एल को चेंज करना होगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले अपने ब्राउज़र के अंदर आएंगे और यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे कनेक्शन यू आर एल Prisma और यहाँ से हम लोग अपने पहले वाले वेबसाइट को ओपन करेंगे। तो यहाँ पे देखो हम लोग अपने कनेक्शन यू आर एल के अंदर आ गए। अब यहाँ पे हम लोग को एक फॉर्मेट करके मिलेगा जिसके अंदर हम लोग अपने माई एस क्यू एल को सेलेक्ट करके यहाँ पे अगर माई एस क्यू एल के अंदर आए हम लोग तो यहाँ पे देखो हम लोग को दो तीन चीज़ें सेटअप करनी होंगी। सबसे पहले यहाँ पे जो हम लोग का कनेक्शन यू आर एल है, इस कनेक्शन यू आर एल के अंदर हम लोग का सबसे पहले जो प्रोटोकॉल है उसको हम लोग को माई एस क्यू एल करना होगा। उसके बाद हम लोग का बेस यू आर एल है, बेस यू आर एल के अंदर बेसिकली हम लोग का जो यूज़र नेम है और जो हम लोग का पासवर्ड है वो होगा। उसके बाद यहाँ पे हम लोग का पोर्ट आएगा। उसके बाद स्लैश करके हम लोग का जो भी database का नाम है वो हम लोग पास करेंगे। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अगेन अपने वी एस कोड के अंदर आकर के सबसे पहले हम लोग पोस्टग्रेस एस क्यू एल को रीनेम करेंगे माई एस क्यू एल के साथ। और यहाँ पे हम लोगों ने जो वहाँ पे अपना यूज़र नेम सेट किया था, यहाँ पे हम लोग अपना यूज़र नेम पास करेंगे जो कि बेसिकली मेरे केस में रूट है। और यहाँ पे ये जो आपका पासवर्ड दिख रहा है, यहाँ पे मेरा पासवर्ड रूट था क्योंकि मैंने वहाँ पे इंस्टॉलेशन के टाइम पे पासवर्ड को रूट ही रखा था, ठीक। उसके बाद हम लोग को एक और चीज़ सेटअप करना होगा कि यहाँ पे ये जो आपका होस्ट है ये करेंट में हम लोग का पोस्टग्रेस वाला है, बट यहाँ पे हम लोग को अपने एसक्यूएल वाला होस्ट पास करना है। तो बेसिकली जो हम लोग का एसक्यूएल का होस्ट होता है, अगर मैं माई वर्कबेंच को ओपन करूँ तो यहाँ पे देखो local host colon three three zero six, ये सारे डिवाइस के लिए होगा, ठीक। तो आपके डिवाइस के अंदर भी सेम ये हम लोग का लोकल होस्ट होता है। तो यहाँ से अगर मैं अपने पोर्ट नंबर को चेंज कर दूँ जो कि हम लोग का थ्री थ्री जीरो सिक्स, उसके बाद यहाँ पे हम लोग का database का नाम आता है, तो यहाँ पे मैं इसको लिख देता हूँ Next डीबी।
और उसके बाद यहाँ पे हम लोग को कोई भी क्वेरी स्ट्रिंग की ज़रूरत नहीं है, तो मैं यहाँ से इसको रिमूव कर दूँगा, ठीक। अब यहाँ पे हम लोगों ने अपने database URL को क्रिएट कर लिया। अब अगर मैं अगेन अपने ब्राउज़र के अंदर आऊँ और थोड़ा सा ऊपर करूँ तो यहाँ पे देखो ये रहा हम लोग का Prisma स्कीमा फाइल जो हम लोगों ने अभी देखा था। उसके अंदर हम लोग को प्रोवाइडर के अंदर माई एसक्यूएल लिखना है। एक काम और हम लोग को करना है, तो यहाँ पे वी एस कोड के अंदर आएंगे और यहाँ से हम लोग अपने जो ये Prisma फोल्डर है जिसके अंदर स्कीमा डॉट Prisma है, तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो हम लोग का डेटा सोर्स डी बी के अंदर जो प्रोवाइडर है वो हम लोग का अगेन पोस्टग्रेस एसक्यूएल है। तो इसको हम लोग को चेंज करना होगा माई एसक्यूएल के साथ। अब अगर हम लोग सेव करें तो यहाँ पे हम लोगों ने सक्सेसफुली अपने Prisma को सेटअप कर लिया है, ठीक। अब यहाँ पे अगला जो चीज़ आएगा वो होगा हम लोग का मॉडल को सेटअप करना। तो बेसिकली मॉडल भी हम लोग अपने इस स्कीमा फोल्डर के अंदर ही क्रिएट करते हैं। तो जो हम लोग का मॉडल होता है, मॉडल बेसिकली आप कह सकते हो हम लोग का एक ब्लूप्रिंट होता है जिसके बेसिस पे हम लोग का डेटा स्टोर होता है। तो मॉडल को क्रिएट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले मॉडल वर्ड का यूज़ करते हैं और हम लोग का जो भी मॉडल का नाम होगा वो हम लोग यहाँ पे क्रिएट करते हैं। तो लेट सपोज that वो हम लोग का यूज़र नाम है, ठीक। तो मैं एक यूज़र नाम का एक मॉडल क्रिएट करने वाला हूँ जिसके अंदर बेसिकली मैं तीन चीज़ें रखूँगा। सबसे पहला हम लोग का आईडी होगा जिसकी टाइप हम लोग की इंट होगी और इसको हम लोग आइडेंटिफाई करने के लिए आईडी पास करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो हम लोग का database है उसके अंदर हम लोग आईडी के थ्रू अपने इस वाले आईडी को एक्सेस करेंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ पे मैं इसकी एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट कर देता हूँ जो कि हम लोग की ऑटो इंक्रीमेंट होगी, यानी कि आईडी हम लोग जैसे जैसे अपने यूज़र के अंदर डेटा को पास करते जाएंगे हम लोग का जो आईडी है वो ऑटो इंक्रीमेंट होता रहेगा। उसके बाद हम लोग जो दूसरा चीज़ स्टोर करना चाहते हैं वो है हम लोग का नेम। तो यहाँ पे एक नेम मैं क्रिएट करूँगा जो कि हम लोग का होगा स्ट्रिंग टाइप, ठीक। और यहाँ पे ये जो हम लोग का नेम है इसके लिए हम लोग को कुछ भी यूज़ नहीं करना है। बट अगर हम लोग अपना दूसरा वैल्यू मान लो अगर ईमेल हम लोग स्टोर करना चाहते हैं, ईमेल भी हम लोग का स्ट्रिंग टाइप होगा, बट ये ईमेल हम लोग का यूनिक होना चाहिए, तो उसके लिए हम लोग at the rate unique pass करेंगे, ठीक। अब अगर हम लोग इसको सेव करें तो यहाँ पे हम लोगों ने अपने मॉडल को क्रिएट किया है। तो बेसिकली ये मॉडल अगर आपने एसक्यूएल किया होगा तो आपको पता होगा कि ये मॉडल क्या होता है। अब जैसे ही हम लोगों ने अपने मॉडल को क्रिएट कर लिया तो इसको अब हम लोग को माइग्रेट करना होगा। तो बेसिकली अब हम लोग माइग्रेट करने के लिए भी एक कमांड लिखेंगे जो कि होगा हम लोग का N P X Prisma migrate dev. अब देखो जैसे ही मैं यहाँ पे इंटर प्रेस करूँगा तो यहाँ पे हम लोग का Prisma फोल्डर के अंदर एक माइग्रेट फोल्डर भी आ जाएगा। बट उसके पहले यहाँ से हम लोग को अपने माइग्रेशन का कोई नेम पास करना होगा। तो यहाँ से मैं लिख देता हूँ इनिशियल यूज़र मॉडल। जैसे ही मैं इंटर प्रेस करूँ तो यहाँ पे देखो हम लोग का माइग्रेशन आ गया। अपने इस वाले माइग्रेशन को तो यहाँ पे देखो ये रहा हम लोग का एक टेबल। तो ये बेसिकली जो कोड हम लोगों ने यहाँ पे अपने Prisma के अंदर मॉडल क्रिएट किया हुआ है वो हम लोगों ने यहाँ पे SQL के अंदर क्रिएट किया है। तो बेसिकली SQL के अंदर हम लोगों ने एक टेबल क्रिएट किया यूज़र नाम का, जिसके अंदर हम लोग के पास आईडी कॉलम होगा, हम लोग के पास नेम कॉलम होगा, हम लोग के पास ईमेल कॉलम होगा। आईडी का टाइप हम लोग का इंटीजर होगा, नेम का टाइप हम लोग का वेर कैर होगा जो कि हम लोग का नॉट नल होना चाहिए। ईमेल का टाइप भी हम लोग का वेर कैर होता है जो कि हम लोग का नॉट नल होना चाहिए। ठीक, उसके बाद यहाँ पे देखो हम लोग की प्राइमरी की हम लोग की आईडी से सेट हो गई है, unique index user email email, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे अपने ईमेल को यूनिक के साथ स्पेसिफाई किया हुआ है। तो बेसिकली यहाँ पे सिंपल हम लोग का SQL का पूरा का पूरा क्वेरी लिखा हुआ है। तो अगर आप SQL किए होंगे तो आपको ये पता होगा। ठीक, अब यहाँ पे हम लोगों ने अपना सारा काम कर लिया, हम लोगों ने माइग्रेशन कर दिया। अब हम लोग क्या करेंगे, अपने वर्क बेंच को ओपन करेंगे और यहाँ से आपको ये लोकल इंस्टेंस आपको दिखेगा। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आपसे पासवर्ड मांगेगा। तो मैंने ऑलरेडी रिमेंबर पासवर्ड कर रखा है। अब यहाँ पे देखो जैसे ही मैंने इसको ओपन किया तो यहाँ से हम लोग अपने स्कीमास के अंदर आएंगे। तो यहाँ पे देखो हम लोग को Next डीबी दिख रहा है। ये Next डीबी हम लोग का यही वाला है। अगर मैं यहाँ से अपने अगेन डॉट ई एन वी को ओपन करूँ तो यहाँ पे देखो हम लोगों ने एक database क्रिएट किया था जो कि हम लोग का Next डीबी नेम से था, जिसके अंदर हम लोगों ने अपने ये वाले मॉडल को क्रिएट किया है। तो अगेन अगर मैं अपने वर्क बेंच को ओपन करूँ, यहाँ से इसको ओपन करूँ, टेबल को ओपन करूँ और यहाँ से देखो हम लोग का एक यूज़र नाम का क्रिएट हो गया है, जिसके अंदर अगर मैं अपने कॉलम को ओपन करूँ तो यहाँ पे देखो आईडी है हम लोग के पास, नेम है और ईमेल है। यानी कि ये तीनों की तीनों चीज़ें जो यहाँ पे हम लोगों ने क्रिएट किया था, आईडी है, नेम है और ईमेल है, वो अब हम लोग के database के अंदर यहाँ पे विजिबल है। ठीक, तो इस तरह देखो हम लोगों ने कितनी ईजिली अपने माई SQL को अपने Next एप्लीकेशन के साथ कनेक्ट कर दिया Prisma ORM की हेल्प से। ठीक, तो इस तरह हम लोग बहुत ईजिली क्रिएट कर सकते हैं। अब हम लोग काम करते हैं, हम लोग सबसे पहले अपना एक पोस्ट रिक्वेस्ट क्रिएट करके देखते हैं कि क्या हम लोग अपने data को यहाँ पे सेंड कर पा रहे हैं कि नहीं। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अगेन अपने वी एस कोड के अंदर आऊँगा मैं और यहाँ पे सबसे पहले इन सारे फोल्डर्स को मैं यहाँ से कैंसिल करता हूँ और मैं अपने ऐप को ओपन करूँगा। ऐप के अंदर हम लोग अपना एक न्यू फोल्डर क्रिएट करेंगे API नाम का। अभी बेसिकली अपने API के अंदर हम लोग क्या करेंगे, एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे जो कि होगा हम लोग का route dot T S। अब इसके अंदर हम लोग सबसे पहले एक फंक्शन क्रिएट करेंगे जो कि होगा हम लोग का पोस्ट फंक्शन। अब ये जो हम लोग का फंक्शन होगा ये हम लोग का यहीं से हम लोग एक्सपोर्ट कर देंगे और साथ ही साथ ये हम लोग का एसिंक होने वाला है। अब इसके पैरामीटर के अंदर बेसिकली हम लोग रिक्वेस्ट लेंगे जो कि होगा हम लोग का Next रिक्वेस्ट टाइप। ठीक, अब यहाँ पे हम लोग जो रिक्वेस्ट ले रहे हैं, बेसिकली रिक्वेस्ट के अंदर हम लोग दो data लेने वाले हैं। यानी कि यहाँ पे जो हम लोगों ने मॉडल क्रिएट किया हुआ है, अगर मैं मॉडल को ओपन करूँ तो यहाँ से हम लोग अपने नेम और ईमेल को अपने रिक्वेस्ट के थ्रू लेंगे और उस नेम और ईमेल को हम लोग अपने डीबी के अंदर स्टोर कराएंगे। ठीक, तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग एक कॉन्स्ट एक बॉडी क्रिएट करते हैं जो कि हम लोग का अवेट होगा, जो कि हम लोग के रिक्वेस्ट डॉट जेसन को लेगा, ठीक। उसके बाद हम लोग सिंपल यहाँ पे कॉन्सोल लॉग कराएंगे अपने बॉडी को, ठीक। अब यहाँ पे इसको हम लोग करेंट में सेव करते हैं और यहाँ से देखो हम लोग थंडर क्लाइंट को ओपन करते हैं। बेसिकली अब हम लोग थंडर क्लाइंट की हेल्प से अपने इस वाले एपीआई रूट को एंड पॉइंट को हिट करेंगे जो अभी हम लोगों ने यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है। तो यहाँ से मैं सबसे पहले क्लियर एक्टिविटी करता हूँ और उसके बाद न्यू रिक्वेस्ट मैं क्रिएट करता हूँ, जिसके अंदर बेसिकली हम लोग का ये वाला यूआरएल होगा। तो ये यूआरएल मैं यहाँ पे पास करता हूँ और साथ ही साथ स्लैश एपीआई में पास करता हूँ। हम लोग का जो रिक्वेस्ट है वो हम लोग का पोस्ट रिक्वेस्ट है। अगर हम लोग यहाँ पे आए तो देखो हम लोगों ने पोस्ट रिक्वेस्ट क्रिएट किया हुआ है। अब मैं बेसिकली यहाँ पे अपने बॉडी के थ्रू कुछ डेटा को पास करने वाला हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले मान लेता हूँ मेरा वो जो डेटा है हम लोग का नेम है, ठीक, जिसके अंदर कुछ वैल्यू मैं मान लो ले लेता हूँ ट्रिपल सेवन कॉमा करके, जिसकी हम लोग की कुछ ईमेल वैल्यू हो जाएगी, मान लेते हैं triple seven at the rate Gmail dot com, ठीक। अब देखो जैसे ही मैं यहाँ पे सेंड पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो जो हम लोगों ने कॉन्सोल लॉग कराया था, नेम के अंदर ट्रिपल सेवन आ गया, ईमेल के अंदर हम लोग का triple seven at the rate Gmail dot com आ गया है। यानी कि जैसे ही हम लोग अपने इस वाले एंड पॉइंट को हिट करके अपने डेटा को सेंड कर रहे हैं तो वो डेटा हम लोग का सक्सेसफुली यहाँ पे आ जा रहा है। अब ये वाले डेटा को हम लोग को सेंड करना है अपने Prisma की हेल्प से अपने डीबी के अंदर, ताकि हम लोग अपने एसक्यूएल के अंदर यहाँ पे उसको देख सकें। तो बेसिकली अब उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले तो मैं यहाँ पे रिटर्न कर देता हूँ Next रिस्पॉन्स डॉट जेसन के अंदर बेसिकली मैं नेम के अंदर पास करूँगा जो हम लोग को बॉडी के थ्रू नेम मिलेगा वो, और साथ ही साथ मैं अपने ईमेल को पास करूँगा जो हम लोग को बॉडी के थ्रू ईमेल मिलेगा, ठीक। सेव करते हैं इसको। देखो अगेन अगर मैं यहाँ से इसको हिट करूँगा तो ये हम लोग का प्रोसेसिंग कर रहा है। अगर अगेन हम लोग यहाँ पे आएँ तो ये देखो हम लोग को बॉडी का डेटा आ गया, यहाँ पे हम लोग को रिस्पॉन्स में ये डेटा हम लोग को शो भी हो रहा है। अब हम लोग को इस डेटा को सेंड करना है अपने database के अंदर, तो हम लोग यहाँ पे अपने Prisma का यूज़ करने वाले हैं, बट उसके पहले हम लोग को अपने Prisma क्लाइंट को हम लोग को क्रिएट करना होगा। तो जो हम लोग को Prisma क्लाइंट क्रिएट करना है बेसिकली उसके लिए हम लोग को क्या करना होगा, हम लोग को कुछ कोड को कॉपी पेस्ट करना होगा, क्योंकि वो हम लोग का हमेशा सेम रहता है। तो अगेन मैं अपने ब्राउज़र के अंदर आता हूँ और मैं यहाँ पे आकर के सर्च करूँगा Prisma Next J S Prisma client, ठीक। अब यहाँ से हम लोग इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे देखो हम लोग का best practice for initiating Prisma client with Next J S. यहाँ से हम लोग को सिंपल अपने इस वाले कोड को कॉपी करना है और अपने D B dot T S नाम के एक फ़ाइल के अंदर पेस्ट कर देना है। बस इतना ही हम लोग को करना है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अगेन अपने फाइल एक्सप्लोरर के अंदर आएंगे और यहाँ पे ये जो हम लोग का Prisma का फोल्डर है इसके अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे, जो भी, जो कि हम लोग का होगा D B dot T S. उसके अंदर हम लोग का यहाँ पे सारा का सारा कोड पास होगा।
ठीक। अब हम लोग इसी के थ्रू इनिशिएट करेंगे अपने यहाँ पे जो हम लोगों ने राउट डॉट टी एस के अंदर पास किया था उसको। तो यहाँ पे बेसिकली हम लोग क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम लोग अपने Prisma को इंपोर्ट करेंगे। तो सिंपल यहाँ से देखो हम लोग का Prisma इंपोर्ट हो गया at the rate Prisma slash D B, जो कि अभी हम लोगों ने यहाँ पे पास किया था। तो ये बेसिकली क्या करेगा, ये हम लोग का Prisma क्लाइंट इनिशलाइज कर देगा, ठीक। अब जैसे ही यहाँ पे हम लोग का इनिशियलाइज हो जाएगा, हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे एक कॉन्स्ट यूज़र क्रिएट करेंगे जो कि हम लोग का अवेट होगा, जिसके अंदर हम लोग Prisma के अंदर जो हम लोगों ने यूज़र नाम का डीबी क्रिएट किया था, मॉडल क्रिएट किया था। अब यहाँ पे एक चीज़ हम लोग को ध्यान देना होगा कि ये जो हम लोग का यूज़र का यू है, ये हम लोग का यहाँ पे हमेशा स्मॉल होता है, बट जब भी हम लोग अपने मॉडल्स को क्रिएट करते हैं तो वो हम लोग का कैपिटल होता है, ठीक। यहाँ पे मैंने यूज़र, अब यहाँ पे अपने Prisma का एक मेथड मैं यूज़ करने वाला हूँ जो कि है हम लोग का क्रिएट। बेसिकली ये क्या करता है, ये हम लोग का डेटा क्रिएट करता है, ठीक। अब क्रिएट के अंदर हम लोग यहाँ पे अपने डेटा का यूज़ करने वाले हैं। अब बेसिकली डेटा के अंदर हम लोग के पास दो डेटा है, एक हम लोग के पास नेम है और एक हम लोग के पास ईमेल है। आईडी हम लोग का ऑटो इंक्रीमेंट है तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं नेम के प्लेस में अपने बॉडी के थ्रू जो नेम हम लोग को मिल रहा है वो हम लोग स्टोर करेंगे, और ईमेल के प्लेस पे जो बॉडी के थ्रू हम लोग को ईमेल मिल रहा है हम लोग उसको यहाँ पे प्लेस करेंगे। अब अगर मैं यहाँ पे सेव करूँ और यहाँ से मैं इसको यहाँ से इसको रिमूव कर सकता हूँ, और मैं सिंपल यहाँ पे अपने यूज़र को पास करके अब मैं क्या करता हूँ, मैं अपने डीबी के अंदर आकर के अगेन रिक्वेस्ट को सेंड करता हूँ। तो यहाँ पे देखो ये हम लोग का डेटा आ गया, ठीक, जिसके अंदर हम लोग का आईडी शो हो रहा है, नेम शो हो रहा है, आईडी इवन तो हम लोगों ने पास नहीं किया। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अपने वर्क बेंच के अंदर आता हूँ, यहाँ से न्यू फाइल को मैं क्रिएट करता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे एक क्वेरी लिखूँगा जो कि होगा हम लोग का select everything from next DB के अंदर जो हम लोग का यूज़र टेबल है उसमें से। अब जैसे ही मैं यहाँ पे कंट्रोल इंटर पास करूँ तो यहाँ पे देखो हम लोग का एक आईडी आ गया जिसके अंदर हम लोग का वन है, नेम ट्रिपल सेवन है, ईमेल हम लोग का triple seven at the rate Gmail dot com है। अगेन मैं यहाँ पे अगर आ करके अपने नेम की वैल्यू को चेंज कर देता हूँ अनुज से, और यहाँ पे मैं Anuj at the rate Gmail dot com पे यहाँ से अगेन रिक्वेस्ट को सेंड करूँ और यहाँ से अपने वर्क बेंच को मैं ओपन करके अगेन इसको अगर मैं इंटर पास करूँ तो यहाँ पे देखो हम लोग का दूसरा डेटा यहाँ पे आ गया जो कि हम लोग का I D to है, नेम अनुज है और ईमेल हम लोग का Anuj at the rate Gmail dot com है। तो कुछ इस तरह हम लोग बहुत ही ईजिली अपने Next.js application को अपने SQL database के साथ कनेक्ट कर सकते हैं अपने Prisma ORM की हेल्प से। अब यहाँ पे हम लोग केवल क्रिएट नहीं कर सकते हैं, हम लोग गेट को भी कर सकते हैं, पोस्ट कर सकते हैं, पुट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। तो वो सारी चीज़ें हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे। तो होपफुली आपको समझ में आ गया। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.